नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव वार्ष्णेय और आप देख रहे हैं TELECOM GURU यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं HIKVISION के वीडियो इंटरकॉम किट और Panasonic की वीडियो इंटरकॉम सिस्टम, जिसका कि मॉडल नंबर है V L dash S A seventy four और यहाँ पर मॉडल नंबर है this is K I S six zero two यानी छः सौ दो मॉडल। दोनों का कंपैरिजन करेंगे और जानेंगे कि कौन सा वीडियो डोर फोन हमारे किस कंडीशन में हमारा बेहतर है, तो हम किसको, अगर हमारी क्या रिक्वायरमेंट है जिसके अकॉर्डिंग हम इसको चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले जानते हैं हम दोनों के जो कॉमन फीचर्स के बारे में कि जो कॉमन फीचर्स क्या-क्या हैं, फिर हम उसमें डिफरेंसेस को जानेंगे कि, कि हमारे Panasonic और HIKVISION के बीच में कौन सा फीचर किस में अवेलेबल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा HIKVISION का वीडियो डोर फोन है। HIKVISION के video door phone K I six zero two, इसके अंदर भी ये जो स्क्रीन है वो सेवन इंच की कैपेसिटिव टच स्क्रीन अवेलेबल है, कलरफुल है और वही सेम स्टेटस हमारे Panasonic के साथ है। यहाँ पर भी कैपेसिटिव टच स्क्रीन है और कलरफुल स्क्रीन अवेलेबल है। Embedded Linux based operating system का यूज़ किया गया है दोनों ही हमारे वी डी पीज़ के अंदर। वाईफाई 2.4 को सपोर्ट करता है, ये भी वाईफाई 2.4 को सपोर्ट करता है। RFID card को हमारा ये भी वी डी पी सपोर्ट करता है और Panasonic भी सपोर्ट करता है। I P C C T V cameras को ये हमारा HIKVISION भी सपोर्ट करता है, Panasonic भी सपोर्ट करता है। साथ में अलार्म इनपुट्स इसमें 8 कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें भी हमारी 8 इनपुट्स कनेक्ट कर सकते हैं। S dot one two six four compression दोनों के अंदर अवेलेबल है। फिजिकल बटन यानी आउट के लिए आप एक, एक बटन भी लगा सकते हैं, फिजिकल जो है इलेक्ट्रॉनिक बटन लगा सकते हैं। 100 इमेजेस की मेमोरी है दोनों के अंदर अवेलेबल। ये अब बात करते हैं कि इसमें डिफरेंसेस क्या हैं, कि किस बेसिस पे हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे लिए कौन सा जो वीडियो डोर फोन बेहतर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर HIKVISION का के I S six zero two, इसमें हम बात करें इसकी मेमोरी की, यानी एस डी कार्ड की, यानी इसके अंदर टी एफ कार्ड जो होता है तो वो हमारे पास इसके अंदर जो अवेलेबल है, इसके अंदर सिक्सटीन जी बी का मेमोरी कार्ड इसके हमारे के आई सिक्स जीरो टू के साथ आता है, जिसको कि हम इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। और उसी के अंदर इसमें जो है इसकी जो फ़ोटोज़ हैं या वीडियोज़ हैं वो उसी के अंदर आप इसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। और maximum up to thirty two G B तक का आप इसके अंदर मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, सिक्सटीन जी बी का इसके साथ आता है। यहाँ पर हम बात करें तो इसमें जो V L S A seventy four है Panasonic का वीडियो डोर फोन, इसके अंदर फ्लैश मेमोरी ऑलरेडी है, जिसके अंदर कि आप हंड्रेड इमेजेस स्टोर कर सकते हैं। और साथ में अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो उस केस में आप जो है इसमें up to two fifty six G B यानी दो सौ छप्पन जी बी तक का मेमोरी कार्ड इसके अंदर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मेमोरी कार्ड की कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर थर्टी टू जी बी तक का सपोर्टेड है और यहाँ पर टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक का सपोर्टेड है। क्लाइंट सॉफ्टवेयर की बात करें, यानी क्लाइंट सॉफ्टवेयर जैसे I U M S four two double zero lite, यानी आप अपने कंप्यूटर के थ्रू भी इसको ऑपरेट कर सकते हैं, दैट मीन्स कि डोर आप ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास क्लाइंट सॉफ्टवेयर का ऑप्शन अवेलेबल है, यहाँ पर आपका ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। T C P I P protocol, SIP protocol, R T S P protocol, ये सब सपोर्ट करता है हमारा HIKVISION का VDP और Panasonic का जो है ये TCP/IP को सपोर्ट करता है। यहाँ पर बात करें इंडोर, यानी इंडोर जो स्टेशन है, यानी इंडोर जो स्क्रीन्स हैं, ये स्क्रीन्स जो है इसके अंदर से जो सपोर्ट करता है सिक्स स्क्रीन्स भी सपोर्ट करता है और साथ में आपको मोर देन टू आउटडोर्स भी आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपकी जो लिमिटेशन है कि यानी आउटडोर आपको दो सपोर्ट करेगा और जो स्क्रीन्स है मैक्सिमम टू फोर सपोर्ट करेगा। अगर आपकी स्क्रीन की रिक्वायरमेंट मोर देन फोर है या आउटडोर की रिक्वायरमेंट आपकी मोर देन टू है तो आपको जो है Hikvision के VDP की तरफ जाना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि जो आउटडोर की कंडीशन, दैट मीन्स कि अगर हाई टेम्परेचर जहाँ पर आपका जो आउटडोर मतलब गर्मी जहाँ पर ज़्यादा है, यानी आउटडोर का टेम्परेचर ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है, तो ये अप टू 70 डिग्री सेंटीग्रेड तक सपोर्ट करता है और ये हमारा अप टू 60 डिग्री सेंटीग्रेड तक सपोर्ट करता है। यानी अगर अगर आप बात करें जहाँ पर गर्मी ज़्यादा है तो वहाँ पर आपको Hikvision Panasonic का आउटडोर जो है वो एक ज़्यादा टेम्परेचर को बियर कर सकता है। अब हम बात करते हैं एंगल ऑफ व्यू की, यानी पिक्चर क्वालिटी, यानी एरिया किसमें ज़्यादा कवर करेगा, वाइड एंगल किसमें होगा। तो वाइड एंगल जो है ये जो आ, हमारा इसमें टू एम पी का जो कैमरा यूज़ किया गया है, this is fish eye camera, यानी जो Hikvision के अंदर फिश आई कैमरे को यूज़ किया गया है, तो ये एंगल ज़्यादा कवर करता है, हॉरिजेंटली 180 डिग्री कवर करता है और वर्टिकली अगर हम बात करें तो 96 डिग्री कवर करता है। दैट मीन्स कि पूरा बड़ा एरिया ये इजीली कवर कर सकता है। और यहाँ पर हम अगर Panasonic में बात करें तो ये 120 डिग्री हॉरिजेंटल कवर करता है और साथ में जो वर्टिकली है वो 60 डिग्री कवर करता है। तो दैट मीन्स कि एंगल के मामले में हमारा Hikvision का जो VDP है वो बेहतर है। डोर स्टेटस मतलब मीन्स अगर आपका डोर ओपन हो जा रह जाता है तो उस केस में डोर स्टेटस का ऑप्शन Panasonic के अंदर अवेलेबल है, Hikvision के अंदर ये ऑप्शन नहीं है। साथ में अगर हम बात करें कि लैंग्वेजेस की, तो ये मल्टीपल लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है, मोर देन ट्वेंटी लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। यहाँ पर केवल दो ही लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, दैट मीन्स अरेबिक और इंग्लिश। Panasonic का केवल दो लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। इसमें सब मॉड्यूल्स भी कनेक्ट किए जा सकते हैं, यानी आउटडोर से अगर आप चाहें तो इसमें इसके साथ सब मॉड्यूल कनेक्ट कर सकते हैं। दैट मीन्स कि आप अगर चाहें तो इसमें RFID रीडर भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो RFID access means keypad reader भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से इसमें up to eight modules you can connect, इसके साथ कनेक्ट किए जा सकते हैं। यहाँ पर ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। अब हम बात करते हैं इसकी आउटडोर की कनेक्टिविटी की, यानी आउटडोर जो है इसमें फ्लैश माउंट और सरफेस माउंट, यानी आप उसको इंग्रेव करके भी आप लगा सकते हैं और इसको जो है ओपन भी लगा सकते हैं, यानी वॉल के ऊपर भी डायरेक्टली आप लगा सकते हैं। यहाँ पर केवल सरफेस माउंट अवेलेबल है, यानी आप इसको बाहर ही लगा सकते हैं, इनसाइड से ये कनेक्ट नहीं होगा। स्टैंडर्ड PoE, यानी यहाँ पर इसके अंदर फोर पोर्ट का जो PoE है इसके साथ इनबिल्ट आता है, जिसको कि आप जो है जिससे कि पावर आपको आउटडोर और इंडोर दोनों को मिल जाती है और डेटा मिल जाता है। तो इसमें दोनों हैं, दोनों ही वाईफाई से कॉन्फ़िगर हो जाते हैं, ये भी वाईफाई से हो जाता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ से और हमारा Panasonic भी हो जाता है। इसके अंदर यहाँ पर इसमें अडेप्टर आता है जो कि 14.5 वोल्ट का अडेप्टर होता है, उसको आप सप्लाई मेन स्क्रीन को देंगे और मेन स्क्रीन से जो है पीओई आउटपुट हमारे आउटडोर को हो जाती है। तो इसमें आप पीओई स्विच के थ्रू ही आपको कनेक्ट करना है। इसमें दोनों ऑप्शंस आपको अवेलेबल हैं कि भाई पीओई से भी आप कर सकते हैं और जो है एडेप्टर के थ्रू भी आप कर सकते हैं। R F I D tags, R F I D tags का ऑप्शन इसके अंदर R F I D tag reader जो है इनबिल्ट है। R F I D tag कोई भी इसके साथ नहीं आता है, यानी R F I D card कोई भी नहीं आता है। यहाँ पे सेवन टू एट जो है R F I D tags इसके साथ आपको मिलते हैं। P O E switch four port का इसके साथ मिलता है। यहाँ पर आपके पास अडेप्टर मिलता है। अगर आप इसको लेकिन कनेक्ट आप पीओई के थ्रू भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको अलग से पीओई स्विच लेना पड़ेगा। तो दैट मीन्स ये फीचर्स हैं जो कि हमारे Panasonic और HIKVISION के बीच में हैं। तो अब ओवरऑल निष्कर्ष पर अगर हम आते हैं तो HIKVISION के जो वीडियो डोर फोन है इसमें फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अवेलेबल है। मीन्स आपको अगर आउटडोर्स ज़्यादा लगाने हैं, मोर देन टू लगाने हैं, तो आपको HIKVISION की तरफ जाना चाहिए। और स्क्रीन्स अब मोर देन अगर आपको फोर स्क्रीन्स यूज़ करना है तो भी आपको HIKVISION के लिए ही आपको जाना पड़ेगा। और बाकी जो कुछ जो एंगल ऑफ व्यू वो भी HIKVISION में बेहतर है। डोर स्टेटस का स्टेटस अवेलेबल नहीं है, लेकिन बाकी जो चीज़ें हैं, मेमोरी कार्ड की कैपेसिटी हमारे जो है Panasonic के अंदर ज़्यादा है। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको चूज़ कर सकते हैं। वैसे ओवरऑल अगर हम मैक्सिमम फीचर्स की बात करें तो HIKVISION में फीचर्स ज़्यादा हैं 602 में as compare to Panasonic V L S A seventy four. But दोनों ही मॉडल बहुत अच्छे मॉडल्स हैं। I P sixty five ratings हैं, दोनों की ही रेटिंग है आई पी सिक्सटी फाइव। और अगर आप इसको जो है अपने पर्पज़ के अकॉर्डिंग इसको मॉडल को डिसाइड कर सकते हैं। दोनों का ही यूज़र इंटरफेस बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल यूज़र इंटरफेस है और इजीली जो है कनेक्ट हो जाते हैं, प्रोग्रामेबल भी इजीली हो जाते हैं और वाईफाई के थ्रू भी कॉन्फ़िगर हो जाता है। वाईफाई मतलब मीन्स वाईफाई से भी आप इसको इंटरनेट दे सकते हैं और आप चाहें तो इसको जो है वायर्ड इंटरनेट भी दोनों में प्रोवाइड कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और and press the bell icon. और अगर इसके बारे में और भी कोई डिटेल आप एक्सेस जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और इसके बारे में आपको जो है हम सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। और इसका जो दोनों मॉडल्स का जो सपोर्ट है, दोनों मॉडल्स के बारे में और भी आपकी कोई क्वेरी है तो वो आप हमें जो है कमेंट्स में मेंशन कर सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि आपके हर क्वेश्चन का आंसर आपको दे सकें। Thank you.